होम बेकर बनना इतना भी आसान नहीं है। रात के बज रहे हैं डेढ़ और मैं कर रही हूँ केक डेकोरेट। क्यों? आइए देखते हैं इस वीडियो में। और क्यों इतने रात में मुझे केक डेकोरेशन करना पड़ा, सारी डिटेल्स और केक डेकोरेशन कैसे किया जाता है मैं आपको बताऊँगी। So welcome back to my channel ViRa's cake delight. तो देखिए, केक जब भी आप हड़बड़ी में बना रहे हो ना तो केक कॉम्ब का यूज़ कर सकते हैं साइड में, जिससे कि साइड्स में अगर ऊपर नीचे क्रीम, जैसे आप अगर बिगनर हैं क्रीम लगाते हैं, पर ज़रूरी नहीं कि इक्वल हर जगह क्रीम स्प्रेड हो। ऐसे केसेस में या तो सिलिकॉन ब्रश का यूज़ करें या फिर केक कॉम्ब का यूज़ करें। साइड में स्क्रैप करें तो जितना भी एक्स्ट्रा क्रीम होगा वो स्क्रैप हो जाएगा एंड देन आफ्टर एक डिज़ाइन सा पैटर्न सा भी क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद नूर का नोज़ल नंबर फोर्टी सिक्स लेकर के मैं बॉर्डर बना दी हूँ और उस केक को फ़िलहाल रख दी हूँ फ्रिज में और इस केक को डेकोरेट कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैं हर बार ही बताई हूँ कि कभी भी जल्दी में केक बनाना होता है, हर बड़ी होती है, बहुत ज़्यादा टाइम आप केक के ऊपर नहीं दे सकते हैं या फिर आपके पास बहुत सारे ऑर्डर्स आते हैं, जैसा कि मेरे पास अभी देखिए मैंने ये टू टीयर बनाई हूँ, उसके बाद वो भी केक है एंड और भी केक्स हैं मेरे पास जो कि देना है। तो कंटिन्यूअस मैं ना दो वीडियोज़ में वो पांचों केक की डेकोरेशन आपके साथ शेयर करूँगी। तो देखिए यहाँ पे टाइम कम था इसलिए मैंने स्पून से ही नॉर्मल ड्रिप्स दे दिए हैं। अगर आपको ड्रिप्स प्रॉपर वे में देना है तो आप पाइपिंग बैग में फिल कर लीजिए। गनाश यहाँ बनाने के लिए टू इज़ टू वन का रेशियो लीजिए। अगर आपको ड्रिप्स जो है वो फिक्स्ड बनानी है, फिक्स्ड इन द सेंस कि अगर आप ड्रिप्स दे रहे हैं तो वो एज इट इज़ ही रह जाए, तो टू इज़ टू वन का रेशियो आप लीजिए और उससे जब आप ड्रिप्स बनाएंगे उसे फ्रिज में रखेंगे तो जैसा ड्रिप्स आपने बनाया है वो बिल्कुल भी नीचे नहीं जाएगा, वहीं पे ही रहेगा। तो अगर आपको स्टेबल टाइप का ड्रिप्स चाहिए तो इस तरीके से बना दे। पर यहाँ पे कस्टमर ने जो मुझे पिक भेजी थी उसमें ड्रिप्स इसी तरीके के थे, सारे ड्रिप्स ऊपर से नीचे की ओर जा रहे थे, तो मैं इसी तरीके से बनाई। नॉर्मल मैं फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का ड्रिप्स गनाश बनाई और उससे स्पून की हेल्प से ड्रिप्स दे दी हूँ। सिलिकॉन ब्रश यूज़ की हूँ इसलिए क्योंकि टाइम कम थी और मुझे डेकोरेशन करना था। नूर का नोज़ल नंबर 46 लेकर के नीचे का ड्रॉप वाला फ्लावर्स और ऊपर का बॉर्डर, और ये टूरी नोज़ल से देखिए मैं कैसे कर रही हूँ। नीचे थोड़ा सा दी, उसके ऊपर हल्का हल्का सा, बहुत ज़्यादा आपको ट्विस्ट नहीं करना, थोड़ा थोड़ा जैसा बेकरी स्टाइल होता है ना वो। तो मैं इतने रात में क्यों बना रही हूँ, क्योंकि ये केक्स मुझे अर्ली मॉर्निंग देना है और मैं जब भी घर जाने वाली होती हूँ ना तो कस्टमर मुझे एक दिन दो दिन पहले का भी केक ले लेते हैं। तो अर्ली मॉर्निंग मुझे सुबह के पाँच बजे ये देना था, तो मैं अगर सो जाती तो फिर केक कैसे डेकोरेट होता। मुझे सुबह पाँच बजे तो जाना है। तो मैंने क्या किया, सारे केक को क्रम कोट कर लिया। पाँच बजे मैंने कस्टमर को बोल दिया था आने के लिए, क्योंकि छः बजे मुझे घर से निकलना था, आई मीन क्वार्टर से अपने निकलना था। तो देखिए जैसा कस्टमर की डिमांड थी, पिंक एंड ग्रीन।
कलर होना चाहिए था, उस तरीके से मैं बनाई हूँ। जैसा पिक उन्होंने मुझे भेजा था ड्रिप्स वाली, उस तरीके का ड्रिप्स बनाई हूँ। और यहाँ पे आजकल फॉक्स वाले बॉल बहुत ही चल रहे हैं तो वो भी लगा दी। फॉक्स वाला बॉल मैंने एक्स्ट्रा यूज़ किया है, ऐसा कुछ नहीं था, बट मुझे सिंपल लग रहा था, इसलिए मैंने यहाँ पे लगा दिया। और जो बर्थडे का नेम लिखना था, वो अपने सर के लिए, यानी अपने बॉस के बर्थडे के लिए था, जो कस्टमर ने मुझे बोला था, वो भी लिख दी और ऊपर मैं प्लेस कर दी हूँ। और जिनके लिए केक था, टोटल मुझे तीन केक्स ऐसे बनाने थे सेम नेम पे। मतलब कुछ लोग मोस्टली सारे लोग अपने बॉस के लिए, कुछ अपने कलीग के लिए करके सेम बर्थडे बॉय के लिए केक लिए थे। तो चलिए अब इस केक पे आते हैं। तो यहाँ पे मैं बॉर्डर दे दी थी नूर का नोज़ल नंबर फोर्टी सिक्स से, नीचे का बॉर्डर और ऊपर का, जो कि मैंने दिखाया कि मैं किस तरीके से दी हूँ स्लो करके। उसके बाद ये टॉपर, क्योंकि चर्च के एनिवर्सरी के लिए था तो यहाँ पे मैं टॉपर बना करके ऊपर में प्लेस कर दी हूँ। ग्लिटर पेपर आप रख सकते हैं, अगर आपकी ड्राइंग अच्छी है तो खुद भी ड्रॉ कर सकते हैं, या फिर आप मार्केट से एडिबल पेपर पे प्रिंट भी निकलवा सकते हैं। नॉर्मली ग्लेस पेपर पे भी इस तरीके का प्रिंट निकलवा के आप टॉपर बना सकते हैं। मुझे ड्राइंग करना पसंद है तो मैं इसलिए फ्री टाइम पे ये सारी चीज़ें कर लेती हूँ। फिर रोज़ेट बना दी हूँ और थोड़े से वाइट वाले पर्ल वाले स्प्रिंकलर्स डाल दी हूँ। हैप्पी चर्च एनिवर्सरी और हमारा केक रेडी है। और देखिए रात में बनाते बनाते मुझे बज गए थे ढाई और बारिश काफ़ी हो रही है। मिलती हूँ अगले वीडियो में। Thank you for watching, bye.